कहानी के शुरू में हमें रात दिखाई गई है जहां पर एक घर में एक लड़का किसी से बचने की कोशिश कर रहा होता है उस लड़की की आसपास बहुत सारा खून था, डेड बाडिस थी क्योंकि किसी ने उस लड़के की फैमली को मार डाला था और वो लड़का सिर्फ अकेला ही जिन्दा था अब उसके हाथ में गन थी और वो भी उस किलर से बचने के लिए चुप रहा था इसलिए उस किलर से बचते हुए वो बैट के नीचे चुप जाता है उस लड़के को अपने पास ही बहुत बड़े बड़े नेल्स वाला हाथ दिखाई दीता है और तबी उस बैट को कोई उठा कर फैंक देता है जिसकी नीचे वो लड़का चुपा हुआ था असल में वहाँ पर किलर था और वो उस लड़के को भी मार ढालता है फिर सीनेक लड़की पर शिफ्ट हो जाता है जिसका नाम चारली होता है चारली ये घर में अपनी मदर के साथ रहता था चारली की मदर को अपने नियू नेबर पर बहुत गुसा आ रहा था क्योंकि उसने अपने घर का सारा गार्विज बाहिर उन लोगों के घर के सामने रखा हुआ था इतनी ही दिर में वहाँ पर चारली की फीमिल फ्रेंड आ जाती है फिर वो लोग मिल कर कॉलिज चले जाते हैं कॉलिज में चारली नौटिस करता है कि पिछले कुछ दिनों से उसका एक फ्रेंड एपसेंट है इसलिए चारली अपने दूसरे फ्रेंड से इस बारे में डिसकर्स करता है जिस पर चारली का फ्रेंड कहता है कि मुझे तो लगता है कि शायद उसे कुछ ना कुछ हो गया है तो इसलिए हमें अपने फ्रेंड को ढूरना चाहिए जिस पर चारली कहता है कि कॉलेज ओफ होने के बाद हम दोनों मिलकर उसे ढूरने जाएंगे पिर चारली की मदर अपने उसे न्यू नेबर से बात कर रही होती है इस न्यू नेबर का नाम जेरी था पिर चारली की मदर जेरी को अपने बेटे और उसके फ्रेंड से इंट्रोड्यूस करवाती है सब लोग एक दूसरे से काफी अच्छे से बात कर रहे थे चारली की मदर को जेरी एक अच्छे दिल का इंसान लगा इसके बाद जेरी वहाँ से चला जाता है उसके जाने की बाद चारली की मदर कहती है कि मुझे तो हैरत हो रही है कि इसने आज तक शादी क्यों नहीं की इस बात पर वो लोग हसने लगते हैं चार्ली और उसका friend अपने missing friend को ढूरने के लिए चले जाते हैं और उसका mobile भी पिछले कुछ दिनों से बंध ही आ रहा था इसलिए वो दोनों अपने friend के घर पर चले जाते हैं लेकिन वहाँ जाकर उन्हें कोई भी नहीं मिलता इसलिए वो दोनों वहां से चले जाते हैं चारली का फ्रेंड अपने घर जा रहा था कि तबी रास्ते में उसे एक लड़का मिलता है जो कि उसे हमेशा ही तंग करता रहता था इसी वज़े से चारली का फ्रेंड उसे बचने के लिए जैरी के घर में गुस जाता है वो वहां से भागते हुए टेरिस पर चला जाता है और फिर जैरी के घर के स्विमिंग पूल में गिर जाता है तबी वहां पर जैरी आ जाता है जिस पर चारली का फ्रेंड उससे हेल्प मंगता है कि मुझे बाहर निकाल दीजिए तब जैरी ऐसा ही करता है और वो भी स्विमिंग पूल में आ जाता है लेकिन जैरी अचानक ही वेंपायर बन जाता है और चारली की फ्रेंड को काट कर उसका सारा खोन पी रेता है और उसे मार डालता है फिर चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड साथ होते हैं तब ही चारली नौ और वो उसके घर में गुस जाता है चारली जारी की फ्रेंड को डून रहा होता है कि तब ये अचानक उसे वहाँ पर एक सिक्रेट रूम मिल जाता है वो जब उस रूम को चेक करता है तब जारी की फीमिल फ्रेंड वहीं पर होती है वो रूम लॉक था लेकिन फिर भी चारली उस लड़की को बाहर निकालने की कोशिश करता है और तब ये अचानक से उसी किसी की आवाज सुनाई देती है इसलिए चारली जल्दी से चुप जाता है और तब ये वहाँ पर जैरी आ जाता है जो उस रूम को ओपन करके अपनी फ्रेंड के पास जाता है जहां पर वो अपनी फ्रेंड का खून चूस कर उसे मार डालता है और ये सब कुछ चारली अपनी आँखों से देख चुका था इसलिए वो डर गया था क्योंकि वेंपायर्स की बारे में उसने सिर्फ बुक्स में ही पड़ा था लेकिन आज तो उसके सामने ही एक वेंपायर खड़ा हुआ है जो कि उसका नेबर है चारली घहरा कर अपनी मदर को कहता है कि प्लीज जैरी से दूर रहे क्योंकि वो एक अच्छा इंसान नहीं है अब हलांके चारली अपनी मदर को जैरी की रियालिटी बताना चाहता था कि वो एक वेंपायर है लेकिन अब क्योंकि जैरी की खिलाफ कोई सबूत भी नहीं था इसलिए उसे पता था कि मेरी मदर मेरी बात पर यकीन नहीं करेगी फिर चारली थिंकिंग करता है कि जेरी को आखिर कैसे रोका जाए कैसे मारा जाए उसे तब ही चारली एक आदमे की डिटेल्स पढ़ता है जो कि एक वेंपायर हंटर था इसलिए चारली उसे टाइम लेकर मिलने चला जाता है इस वेंपायर हंटर का नाम पीटर था जो कि एक काफी फेमस वेंपायर हंटर था चारली को उस पर बिलीव था कि वो उसकी हेल्प जरूर करेगा जिससे वो जेरी को मार डालेगा Charlie उस Vempire Hunter यarny Peter को सारी बात बता देता है Charlie बताता है कि उस Vempire ने मेरी आंखों के सामने इक लड़की का क्फोन चूस कर उसे मार डाला लेकिन Peter इस सारी बात को सिर्फ मजाख समझ रहा था और वो Charlie को कहता है कि जाओ तुम घर चले जाओ पीटर को ये सारे बात सिर्फ एक बनी बनाई कहानी लग रही थी और कुछ भी नहीं लेकिन साथ साथ पीटर चारली को एक बात भी बताता है कि तुमने इस बात पर जरूर अमल करना है और वो ये कि अगर वो आदमी सच में एक विमपायर है तो उसे कबे भी अपने घर आने के लिए इन्वाइट मत करना क्योंकि विमपायर्स किसी के भी परमेशन के बगार उसके घर में जा नहीं सकते लेकिन जैरी तो वक्त गुजरने के साथ साथ और ज्यादा खतरनाग बनता जा रहा था वो एक एक करके सबको अपना शिकार बनाता जा रहा था और अपने खुन की प्यास बुजा रहा था और वो दो फ्रेंड्स को भी बड़ी बेरहमी से मार डालता है टाइम गुजरने के साथ साथ वो वंपायर्स का डर लोगों में बिठाता जा रहा था पिर चारली का बदलता हुआ बिहेवियर देखकर उसकी फीमेल फ्रेंड उसके घर पर आती है तब ही घर के बाहिर जैरी आ जाता है और उनके घर का दर्वाज़ा बन था जैरी चारली की मदर को कहता है कि मुझे अंदर आने के लिए इन्वाइट केजिए जिस पर चारली अपनी मदर को कहता है कि नहीं आप ऐसे नहीं करेंगी इसलिए चारली की मदर जेरी को वहां से जाने के लिए गहती है और तब जेरी बगार माइंट किये वहां से चला जाता है लेकिन तबी वो चारली की घर की गार्डन में जाता है वहां जाकर वो जमीन को खोदने लगता है जहां से वो गैस की पाइप निकाल कर उसे काट देता है जिससे वहाँ पर गैस लीक होने लगती है और जेरी लाइटर से वहाँ पर आग लगा देता है जिससे वहाँ पर ब्लास्ट होता है और चारले का घर जल जाता है लेकिन फिर भी वो तिनों किसी तरह बच जाते हैं तब वो दिखते हैं कि जैरी बाहर आकर कह रहा है कि अब तो तुम लोगों का घर ही नहीं रहा तो मुझे इन्विटेशन देने की ज़रूरत भी नहीं है और मैं इन्विटेशन तुमसे लेना भी नहीं चाता फिर वो तिनों गाड़ी में बैट कर वहाँ से भाग जाते हैं लेकिन इतनी असानी से जैरी उनकी जान छोड़ने वाला नहीं था इसलिए वो भी अपनी गाड़ी में बैट कर उनका पीछा करता है लेकिन तबी एक दूसरी गाड़ी चारली की गाड़ी से टकरा जाती है वो लोग अपने आसपास देखते हैं लेकिन जेरी उन्हें भी दिखाई नहीं दे रहा था फिर वो दूसरी गाड़ी वाला आदमी अपनी गाड़ी से बाहिर आता है लेकिन तबी जेरी उस गाड़ी के नेचे से बाहिर आ जाता है और अब तो वो अपने वेंपायर रूप में भी आ गया था और वो उस आदमी की तरह बढ़ रहा था तब वो आदमी अपने गाड़ी में चला जाता है लेकिन जेरी उसे गाड़े से बाहर निकाल देता है और वो उसे काट कर उसका खून जूस लेता है और उसे मार डालता है और अब जेरी चारली की तरफ आगे बढ़ रहा था तब जेरी जेरी को एक क्रॉस देखा कर डराने की कोशिश करता है लेकिन जेरी को उससे जरा भी फरक नहीं पड़ता और वो उस क्रोस को ही जला देता है फिर वो जैसे ही चारली को मारने के लिए आगे बढ़ता है तब चारली की मदर एक बड़े लकड़ी उसमें गुसा देती है जिससे जैरी तड़पने लगता है लेकिन चारली जानता था कि थोड़ी दिर तक वो दुबारा से अपने असली हलत में आ जाएगा इसलिए वो तीनों जल्दी से अपने गाड़े में बैट कर वहां से निकल जाते हैं ये सब कुछ होने की बाद चारली उस वेंपायर हंटर पीटर से मिलने आता है तब पीटर चारली से सोरी बोलता है कि पहले मैंने तुमारी बात पर विलीफ नहीं किया था पीटर बताता है कि काफी सदियों से वेंपायर पी इस दुनिया में पाए जाते हैं और ये वेंपायर सारे इंसानों को अपने जैसा ही बनाना चाहते हैं तभी पीटर को किसी की कॉल आती है कि आपके लिए एक पार्सल आया है और वो अंदर आना चाहता है इसलिए पीटर उसे अंदर आने की परमेशन दे देता है वो लोग सोच रही होते हैं कि इतनी रात को पार्सल कौन लेकर आया होगा लेकिन तबी वहाँ पर चारली का फ्रेंड आ जाता है जिसे जेरी एक विम्पायर बना चुका था उसे देखकर पेटर डर जाता है और वो एक रूम में जा कर खुद को बंद कर लेता है तब चारली और उसकी फ्रेंड अपने जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगते हैं और चारली का वो विम्पायर फ्रेंड उनके पीछे पढ़ जाता है तब चारली अपनी फीमिल फ्रेंड को वहां से बागने के लिए कहता है और अपने विम्पाइर फ्रेंड को अपने पीछे लगा लेता है इसलिए चारली की फीमिल फ्रेंड वहां से बाग जाती है और यहाँ पर चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड एक दुसरे से अलग-अलग हो गए थे और तबी चारली की फीमिल फ्रेंड के सामने जैरी आ जाता है तबी चारली की फीमिल फ्रेंड देखती है कि वहाँ पर हॉली वाटर पड़ा है इसलिए वो सॉली वाटर को जैरी की फेस पर फैक देती है जिससे जैरी का फेस जलने लगता है और चारली की फ्रेंड वहाँ से भाग जाती है मेन वाइल चारली का वेंपायर फ्रेंड उसे नीचे गिरा देता है और वो चारली को काट कर बस उसका खुन पीने ही वाला था कि तब ही चारली की फीमिल फ्रेंट आकर उस पर अटेक कर देती है जिससे चारली का वो वंपायर फ्रेंट गिर जाता है जिससे चारली का फ्रेंड जल कर वहीं पर ही मर जाता है इसके बाद चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड वहां से भाग जाते हैं तबी वो दुनों कलब की एक पार्टी में चले जाते हैं जहां पर बहुत सारे लोग थे और तबी उनका पीछा करते हुए जेरी भी वहां पर आ जाता है अब क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा लोग थे इसलिए चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं और फिर जेरी चारली की फीमिल फ्रेंड को पकड़ लेता है लेकिन इससे पहले के चारली अपनी फ्रेंड को बचा पाता जेरी उसे काट कर उसका खोन पी लेता है ये देखकर चारली को काफी अफसोस होता है लेकिन अब क्योंकि उसे अपने जान बचानी थी इसलिए वो वहां से भाग जाता है इसके बाद चारली पीटर के पास आ जाता है और वो उसे कहता है कि तुम बुजदिल हो तुम कोई बहादुर नहीं हो, तुम डर्फोको ना ही तुम कोई वेंपाइर हंटर हो और मेरी वेंपाइर फ्रेंड से बचने के लिए तुम एक रूम में जाकर छुपके जिससे उसने वेंपाइर बनाने के लिए जिन्दा रखा हुआ है इसका मतलब ये था कि चारली की फीमिल फ्रेंड अभी बच सकते थी चारली कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तो जारी को नहीं छोड़ने वाला मैं उसे जला दूंगा तुम देखना लेकिन रही बात नौकदर लकड़ी को उसके दिल के आरपर करने के ये काम तुम करोगे अब क्योंके पीटर जानता था कि चारली अकेला तो ऐसा नहीं कर सकता इसलिए वो चारली की हेल्प करने के लिए तयार हो जाता है पिर अगले दिन चारली सारे जरूरी हतियार और टोल्स लेकर जारी के घर पर आ जाता है और उसके साथ पीटर भी आ गया था अपने सारे जरूरी हतियार लेकर लेकिन तबी उन दोनों को चारली की फीमिल फ्रेंड के आवास सुनाई देती है तब वो दुनों उस आवास को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं वो लोग एक बेस्मेंट में आ जाते हैं जहां पर काफी अंदेरा था लेकिन तब ही वहाँ पर जैरी आ कर पीटर पर अटेक कर देता है यहाँ पर पीटर और चार्ली एक दूसरे से अलग हो गए थे और तब ही जैरी अपना थोड़ा सा खोन वहाँ पर गिराता है जिससे उसके सारी वेंपायर्स आर्मी जिन्दा हो जाती है और वो जमीन से बाहिर आने लगते हैं अब पीटर वहाँ पर पूरी तरह पस चुका था चार्ली को अपनी फीमिल फ्रेंड मिल जाती है जो कि बिल्कुल ठीक थी लेकिन चार्ली जैसे ही अपनी फीमिल फ्रेंड के पास जाता है वो एक वेंपायर बन जाती है और चार्ली पर अटेक कर देती है तब चारली एक नोगदार लगड़ी अपनी female friend में घुसा देता है लेकिन इसके बवजूत भी वो नहीं मरती क्योंकि चारली ने वो नोगदार लगड़ी उसके दिल की आरपर नहीं की थी बलकि उसकी body में की थी इसके बाद चारली पीटर को बचाने जाता है लेकिन तब तक वो वंपायर्स पीटर को काट चुके थी तब चारली फ्लोर पर गोली चलाता है जिससे वोंपायर्स जलने लगते हैं और वहां से भाग जाते हैं पीटर अभी जिन्दा था लेकिन वो काफी इंजर्ड था इतनी ही दिर में वहाँ पर जैरी आ जाता है जो कहता है वेलकम टो फ्राइट नाइट तुमने क्या सोचा था कि तुम यहाँ पर आओगे और लकड़ी को आरपार करके इतनी असानी से मुझे मार दोगे तबी चार्ली को रिलाइज होता है कि जैरी एक विमपायर है इसलिए वो भी सैनलाइट से डरता है इतनी ही दिर में वहाँ पर चार्ली की फीमिल फ्रेंड भी आ जाती है और वो खुद को आग लगा कर जैरी की तरफ भागता है और उसे पकड़ कर नीचे गिर जाता है और एक हुक के जरिये खुद को मस्बूती से जैरी के साथ बांध लेता है और अब जैरी की पूरी बोड़ी पर आग फैलने लगी थी उनके प्लैन की मताबिकि उसे पहले जला तब जैरी खुद को काफी अज़ाद करने की कोशिश करता है लेकिन वो इसमें काम्याब नहीं हो पाता तब ही पीटर अपने पास पड़ी हुई गन से छट पर शूट करता है जिससे वो सारे छट गिरने लगती है और सूरज की रोशनी उस रों में चारों तरफ पहल जात जिससे जैरी जलते जलते डस्ट में बदल जाता है और देखते ही देखते वो मढ़ जाता है उसके मढ़ते ही वो सारे लोग बच जाते हैं जो अभी तक वेंपायर नहीं बने थे यानि जैरी को मार कर चारली ने पीटर और अपने दोनों फ्रेंड्स को भी बचा लिया था और जैरी की खात्मे की साथ ही इस मूवी का भी यही पर दियांड हो जाता है थेंक यू फर वाचिंग